नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मैं Prince sir आपको इस यूट्यूब चैनल पर SOCIOLOGY सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ। मेरा यूट्यूब चैनल Prince 21 pandey और इसके साथ मेरा मोबाइल नंबर है 9807 0778 1640, जिस पे आपको SOCIOLOGY संबंधित एनी क्वेरीज हो आप इस पे कांटेक्ट कर सकते हो, बट एक पर्टिकुलर टाइम पे करिएगा। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने कल से एक, अ, इस बीड, इस, अ, चैनल पे, अ, मैं शुरू किया हूँ एक सीरीज़, अ, वो सोशल थिंकर से संबंधित है। तो कल की जो वीडियो थी उसमें मैंने आपको थियोडोर एडोर-, एडोर्नो के बारे में बताया था। एडोर्नो वे जो आधुनिक विचारक हैं, एडोर्नो, राइट, एडोर्नो के, एडोर्नो के संबंध में मैंने आपको वीडियो प्रोवाइड किया है। अगर आपने नहीं देखा है तो पीछे जाके आप वीडियो प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, ठीक है। और शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, आपको अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा जो नए हैं, और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, ठीक है। तो हम लोग चलिए आज हम इस वीडियो के अंतर्गत, तो उसी क्रम में आज हम इस वीडियो के अंतर्गत Auguste Comte के बारे में पढ़ेंगे इस वीडियो में, ठीक है। Auguste Comte हमारे जो फ्रांसीसी समाजशास्त्री रहे हैं, एक वैज्ञानिक समाजशास्त्री रहे हैं, जिन्होंने, जिन्होंने एक, अ, इनका, इनके नाम के साथ जोड़ा जाता है कि सर्वप्रथम इन्होंने विज्ञान को समाजशास्त्र के साथ जोड़ा। यानी इनका मानना था कि जिस प्रकार प्राकृतिक विज्ञानों में, प्राकृतिक विज्ञानों में, अ, अ, कहेंगे कि प्राकृतिक विज्ञानों के आधार पर, अ, जिस प्रकार प्राकृतिक विज्ञानों में अध्ययन किया जाता है और अध्ययन करने के लिए वैज्ञानिक विज्ञान का प्रयोग किया जाता है प्राकृतिक विज्ञानों में, उसी प्रकार यानी विज्ञान के अंतर्गत क्या क्या करते हो, यानी अवलोकन, निरीक्षण, परीक्षण, ये सब सारी चीज़ प्रक्रियाएँ कंप्लीट की जाती हैं विज्ञान में। उसी प्रकार से इन्होंने कहा कि समाज में भी होना चाहिए या समाज के अध्ययन में भी प्रयुक्त वैज्ञानिक विधियों का होना चाहिए। तो कुल मिला के आपसे बताना चाहूँगा कि इनके अनुसार ये कहना था कि, अ, समाजशास्त्र को प्राकृतिक विज्ञानों के मॉडल के आधार पर ही समझने का प्रयास करना चाहिए। ओके, तो चलिए हम अब वन बाय वन, अ, देखते हैं। तो पहला बात तो आपको Auguste Comte की बायोग्राफी से ये पता होना चाहिए कि ये कहाँ के समाजशास्त्री थे, ठीक है, मूलतः तो ये कहाँ के थे, फ्रांस के थे। अभी हम आगे इंट्रोडक्शन की क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप बस इतना जाने रहिए कि फ्रांस के थे। और इनके गुरु कौन थे, तो इनके गुरु सेंट साइमन थे। सेंट साइमन के वैज्ञानिक विचारों से ही प्रभावित होकर इन्होंने विज्ञान या प्राकृतिक विज्ञान का अध्ययन अध्यापन स्टार्ट किया था, ठीक है। और बाद में फिर ये विज्ञान को, प्राकृतिक विज्ञान को सामाजिक विज्ञान से जोड़ने का प्रयास किया। तो चलिए हम पहले वन लाइन बाय लाइन पहले पढ़ लेते हैं। देखिए, प्रत्यक्षवाद पॉजिटिविज्म, प्रत्यक्षवादी दर्शन के जन्मदाता कौन कहलाते हैं? Auguste Comte को। Auguste Comte को समाजशास्त्र का पिता कहा जाता है, द फादर ऑफ SOCIOLOGY. आपको पता होगा कि फ्रांस में 1938 ईस्वी में, मैंने कहा फ्रांस में 1938 ईस्वी में समाजशास्त्र को का जन्म हुआ और इसके जनक जो कहे जाते हैं या जिनके प्रयासों से इसका, इसकी उत्पत्ति या जनक, उत्पत्ति हुई या विका, उत्पत्ति हुई या विकास हुआ, वो किसके प्रयास से हुआ? Auguste Comte के। ठीक है, Auguste Comte के प्रयास से हुआ और Auguste Comte ही खोज करता है समाजशास्त्र के। तो समाजशास्त्र का फादर इन्हें कहा जाता है Auguste Comte को 1938 ईस्वी में। ठीक है, 1938 नहीं 1838 है, 1938 नहीं, ठीक है, ध्यान रखिएगा 1838, ओके, 1838, ये ध्यान रखिएगा। अब नेक्स्ट आते चलते हैं। अब देखिए यहाँ पे दो शब्द प्रयोग किया है इसके जन्मदाता, प्रत्यक्षवाद, पॉजिटिविज्म होता क्या है? तो आपको बताना चाहूँगा कि प्रत्यक्षवाद प्रत्यक्ष अध्ययन पर बल देता है, यानी किसी घटना के प्र-, प्रत्यक्ष अध्ययन, किसी घटना का प्रत्यक्ष अध्ययन करना प्रत्यक्षवाद है। अब प्रत्यक्ष अध्ययन में सिर्फ देखना ही सिर्फ इसमें नहीं है, यानी किसी घटना का अध्ययन करने के लिए घटना का अवलोकन करना, अवलोकन करना, निरीक्षण करना, ठीक है, वर्गीकरण करना और लास्ट में निष्कर्ष निकालना, ये सब सारी वैज्ञानिक प्रक्रियाओं का प्रयोग करके किसी घटना या समस्या का अध्ययन करना, ये प्रत्यक्षवाद कहलाता है। कुल मिला के किसी घटना का तार्किक अध्ययन करना प्रत्यक्षवाद का उद्देश्य है। तो प्रत्यक्षवाद, पॉजिटिविज्म और प्रत्यक्षवादी दर्शन जो दर्शन पर बेस्ड है, इसके जन्मदाता Auguste Comte हैं और अग-, Auguste Comte को समाजशास्त्र का पिता कहा जाता है। कोंट ने SOCIOLOGY शब्द की रचना की। अभी पहले मैंने आपको पहले ही बता दिया कि कोंट समा-, SOCIOLOGY शब्द का, अ, रचना की। SOCIOLOGY सोशियो, सोशियस और लोगस नामक शब्द से बना है। सोशियस और लैटिन ग्रीक, अ, लैटिन शब्द से बना है। सोशियस और ग्रीक वर्ड से लोगस, ठीक है। तो सोशियस में होता है समाज और लोगस में से होता है अध्ययन, तो समाज का अध्ययन ये होगा SOCIOLOGY का, अ, शाब्दिक अर्थ। यद्यपि वो पहले व्यक्ति नहीं थे, यस ऑब्वियस, वो पहले व्यक्ति नहीं थे जिन्होंने समाज के बारे में समाजशास्त्रीय ढंग से सोच समाज सोच विचार किया हो। इनके पूर्व सा-, सेंट साइमन भी इसी ढंग से समाज के बारे में सोच विचार कर रहे थे, जिनके विचारों पर का उन पर निश्चित प्रभाव पड़ा। अगर ये ध्यान रखिएगा, अगर आपके सामने ऑप्शन आता है कि समाजशास्त्र को एक वैज्ञानिक ढंग से समाजशास्त्र बनाने में सबसे पहला योगदान किसका है, तो सेंट साइमन अगर ऑप्शन में होता है और Auguste Comte दोनों होते हैं, तो आप सेंट साइमन को ज़्यादा प्रायोरिटी दीजिएगा कंपेयर टू Auguste Comte. अगर सेंट साइमन नहीं है तो Auguste Comte, क्योंकि सेंट साइमन पहले प्रयोग करने वाले होते हैं, उन्हीं के विचारों को फॉलो करके, फॉलो कर कर फिर बाद में इन्होंने क्या किया, बाद में इन्होंने प्रयोग किया। ओके, ध्यान रखिएगा ये चीज़।
तो बाद में इन्होंने प्रयोग किया। आइए आगे चलते हैं। हाँ सॉरी, तो इनके विचारों का प्रभाव पड़ा, सेंट साइमन के विचारों का प्रभाव पड़ा किस पर? Auguste Comte पर। कॉन्ट की शिक्षा दीक्षा प्राकृतिक विज्ञानों में हुई थी। पहले समाजशास्त्र की तरफ ही इनका झुकाव नहीं था, बाद में हुआ। पहले इनकी शिक्षा दीक्षा प्राकृतिक विज्ञानों में हुई थी, बाद में प्राकृतिक विज्ञानों के मॉडल के आधार पर ही मानव समाज के अध्ययन के लिए एक नए विज्ञान की आवश्यकता महसूस करते थे। ठीक है, आइए आगे चलते हैं। उनका विचार था कि समाज का अध्ययन उसी प्रकार वैज्ञानिक तौर तरीके से किया जाना चाहिए जिस प्रकार से प्राकृतिक विज्ञानों द्वारा भौतिक जगत का अध्ययन किया जाता है। अभी मैंने आपको बताया कि इन्होंने दोनों को कंपेयर किया और कहा कि कि जिस प्रकार प्राकृतिक विज्ञानों द्वारा जिस प्रकार प्राकृतिक विज्ञानों द्वारा भौतिक जगत का अध्ययन किया जाता है और तार्किक अध्ययन किया जाता है, उसी प्रकार समाज का अध्ययन भी वैज्ञानिक तौर तरीके से किया जाना चाहिए। अपनी इसी अवधारणा को मूर्त रूप देने के लिए एक नए सामाजिक विज्ञान की आधारशिला इन्होंने रखी और वो नया सामाजिक विज्ञान कौन था? Social physics. वो नया सम, आ, क्या था? Social physics. एक सेकंड मैं स्क्रॉल कर लेता हूँ। हाँ, सोशल फिजिक्स, जिसको सर्वप्रथम, अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और भी आता है कि सामाजिक भौतिकी या सोशल फिजिक्स शब्द का प्रयोग किसने किया, या समाजशास्त्र से पूर्व सामाजिक भौतिकी का, समाजशास्त्र की शब्दावली से पूर्व समाजशास्त्र का क्या नाम था? तो सोशल फिजिक्स ही नाम था। ये भी क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आता है, जिन्होंने सर्वप्रथम सामाजिक भौतिकी का नाम दिया, किंतु किंतु इस बारे में काफ़ी आलोचना, प्रत्यालोचना और मतभ्रांति उत्पन्न होने के कारण कुछ समय बाद कॉन्ट ने इसका नाम बदल दिया और SOCIOLOGY या सोसाइटी समाजशास्त्र का समाजशास्त्र नाम दे दिया इसे। ठीक है, या चुरा लिया गया था, ये सब ही इसके संदर्भ में है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, क्वेटलेट द्वारा। ओके, एक सेकेंड, क्वेटलेट द्वारा इसे चुरा लिया गया था। ओके, सर्वप्रथम सामाजिक भौतिक यानी सोशल फिजिक्स का नाम दिया, किंतु इस बारे में काफ़ी आलोचना, प्रत्यालोचना, मत भ्रांति उत्पन्न होने के कारण कुछ समय बाद कोंट ने इसका नाम बदलकर SOCIOLOGY शब्द कर दिया। कोंट ने कहा कि प्राकृतिक विज्ञानों की भांति समाजशास्त्र को भी समाज के मूलभूत नियमों की खोज करने के लिए आनुभविक विधियों का प्रयोग करना चाहिए। अब आनुभविक ताकि मान, पहले मैं पढ़ लेता हूँ फिर आपको बताता हूँ आनुभविक विधि क्या होता है। प्रयोग करना चाहिए ताकि ताकि मानवीय दशाओं में ताकि मानवीय दशाओं में सुधार की महती भूमिका अदा करने से समाजशास्त्र का मानवता का बड़ा भला होगा इससे, ठीक है, मानवता में सुधार हो सके और इसकी महती भूमिका से अदा करने से समाजशास्त्र द्वारा मानवता का बड़ा भला ब, बड़ा भला होगा। ठीक है, ये चीज़ें। अब यहाँ पे आता है कि मूलभूत नियमों की खोज के लिए प्राकृतिक समाजशास्त्र को समाज के मूलभूत नियमों की खोज के लिए किस विधि का प्रयोग करना चाहिए? आनुभविक विधि। आनुभविक विधि क्या होती है?
एक प्रकार से अध्ययन करने की एक ऐसी विधि होती है जो अनुभव आधारित होती है। It means इसका मतलब ये है कि इस विधि के अंतर्गत अध्ययन करने के लिए हमें प्रत्यक्ष अध्ययन पर बल देना चाहिए, अर्थात प्रत्यक्ष अध्ययन यानी अपने इंद्रियों का प्रयोग करके, हमारे आँख, कान, नाक, जीभ, मुँह और आदि आदि इंद्रिय अंगों का प्रयोग करके किसी घटना या समस्या का अध्ययन करना चाहिए। और इसी इसी अध्ययन विधि का प्रयोग यहाँ पर सुझाव दे रहे हैं समाजशास्त्र के मूलभूत नियमों को समझने के लिए, ठीक है, आगस्त कॉम्ट जी। नेक्स्ट आगे चलते हैं। कोंट ने कोंट ने विज्ञानों के पदानुक्रम, हायरार्की का निर्माण किया था। विज्ञानों का पदाक्रम यानी द हायरार्की ऑफ साइंस इसको बोलते हैं। पूछा जाता है इसे डायरेक्ट भी, हायरार्की ऑफ साइंस किसने प्रस्तुत किया था, Auguste Comte. और इनको कहते हैं कि इसकी शुरुआत जो होती है वो गणित शास्त्र से होती है। अब गणित शास्त्र तो एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहूँगा कि जो जो इन्होंने विज्ञानों के, अभी मैं आप सब पढ़ दूंगा फिर पहले समझा देता हूँ। कोंट ने जो विज्ञानों का पदानुक्रम जो प्रस्तुत किया था या निर्माण किया था, ये सरलता से या ये सरलता से जटिलता के क्रम में इस, इसका, इसका, इसको प्रस्तुत किया था। इस स्तरीकरण को या स्तरों को, विज्ञान के स्तरों को प्रस्तुत किया था। किसके? सरलता से, सरलता से जटिलता के स्टेप्स में, ठीक है। और सरलता से जटिलता, तो इन्होंने विभिन्न विज्ञानों को इसी क्रम में रखा और फिर इन्होंने सबसे सरल जो विज्ञान माना है वो गणित शास्त्र। यानी अगर आपसे पूछा जाए कि विज्ञानों के हायरार्की में सबसे शुरुआत का जो विज्ञान था वो कौन था, तो शुरुआत का गणित शास्त्र, इसी आधार के रूप में माना और सबसे सरल माना। और बाद में फिर उन्होंने बताया, बाद में फिर इन्होंने नक्षत्र विज्ञान जो उसको बोलते हैं एस्ट्रोलॉजी, और भौतिक विज्ञान, रसायन शास्त्र, प्राणी शास्त्र, प्राणी शास्त्र यानी बायोलॉजी, और बाद में फिर अंत में सर्वो समाजशास्त्र को सर्वोपरि माना है, ठीक है। बाद में विज्ञानों की क्रमिक श्रृंखला में सर्वोपरि समाजशास्त्र को माना है, यानी सबसे जटिल प्रक्रिया अगर आपसे पूछी जाए तो समाजशास्त्र को इन्होंने माना है। सबसे सरल विज्ञान गणित शास्त्र और उसके बाद समाजशास्त्र। एक बार हमारे एग्जाम में 2018 के नेट के एग्जाम में इसका क्रम भी पूछा है कि सर्वप्रथम किस शास्त्र, किस विज्ञान का शुरुआत होती है और सबसे लास्ट में कौन सा है, तो इसको क्रम बैठाने के लिए हमारे एग्जाम में भी आया था। तो आपको याद करना जरूरी है कि गणित शास्त्र, उसके बाद फिर नक्षत्र विज्ञान, और फिर उसके बाद भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, और फिर उसके बाद समाजशास्त्र। ओके, ये चीज़ें। चलिए हम लोग आगे चलते हैं। इस प्रकार भिन्न भिन्न विज्ञान, इस प्रकार भिन्न भिन्न विज्ञान एक नैसर्गिक, इस प्रकार भिन्न भिन्न विज्ञान एक नैसर्गिक, और तार्किक क्रम में विकसित होते हैं। इनका मानना था कि इस प्रकार भिन्न भिन्न विज्ञान एक नैसर्गिक तथा तार्किक क्रम में विकसित होते हैं। सबसे पहले वह विज्ञान विकसित हुआ जो सबसे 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 जटिल हो तथा सब सबसे सरल हो और सबसे बाद में जटिल हो, जिसका सरोकार सामान्य घटनाओं या मानवता से अत्यंत दूर हो। यहाँ पे ये कहा गया है, एक सेकंड, यहाँ पे ये कहा गया है कि तार्किक क्रम में विकसित होता है, सबसे पहले वह विज्ञान विकसित होता है जो सबसे कम जटिल हो। सबसे कम जटिल होगा तो गणित शास्त्र सबसे सरल है, यानी सबसे कम जटिल है, और इसका मानवता से अत्यंत दूरी होती है। यानी आप, आपको ये बताइए कि अगर आपसे पूछा जाए कि समाजशास्त्र का मानवता से संबंध होगा ज़्यादा घनिष्ठ या गणित शास्त्र का, तो आप क्या कहोगे? समाजशास्त्र का। तो ये इसीलिए कहा गया है कि वह विज्ञान विकसित सबसे पहले होता है जो सबसे जटिल हो, सबसे कम जटिल हो यानी सबसे सरल हो और जिसका मानवता से अत्यंत दूर, दूरी हो। और इन्होंने फिर कहा बाद में कि इन्होंने बाद में कहा कि बाद में फिर सबसे अंत में वह विज्ञान विकसित हुआ जो सबसे जटिल था और मानवता से अत्यंत निकट होता है। ठीक है, तो इस आधार पर उन्होंने गणित शास्त्र को सबसे सर्वप्रथम और समाजशास्त्र को सबसे अंतिम स्थान प्रदान किया और समाजशास्त्र को अंतिम स्थान प्रदान करके सभी विज्ञानों की महारानी का शब्द प्रयोग किया। अब आपसे पूछता है कि सभी शब्दों की महारानी, सभी विज्ञानों की महारानी किसे कहा, किस सब विषय को कहा, तो समाजशास्त्र को कहा। किसने? Auguste comte ने। ओके, यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। एक चीज़ यहाँ से क्वेश्चन और भी आता है कि समाजशास्त्र के विकास में सबसे महत्वपूर्ण विज्ञान कौन सा था? तो आप देखिए, सोचने पे आपको मजबूर कर दिया है, मैंने आपको हायरार्की बता दी है, विज्ञान का क्रम बता दिया है। अब आपको बताना होगा सबसे महत्वपूर्ण रूप से कौन योगदान करता है विज्ञान समाजशास्त्र के विकास में। तो आपको बताना चाहूँगा, जैसा कि हमारे हर्बर्ट स्पेंसर जीवशास्त्र से ही प्रेरित होकर समाजशास्त्र की अवधारणा को प्रस्तुत किया था या समाज को समझाने का प्रयास किया था। तो आप यहाँ पे समाजशास्त्र को सबसे बड़ा योगदान कौन देगा? जीवशास्त्र यानी प्राणीशास्त्र, या इसको बोलते हैं इंग्लिश में बायोलॉजी। ये ध्यान रखिएगा ये चीज़, ठीक है, ये सोचने पे आपको आतुर करेगा। तो सबसे नज़दीकी या सबसे निकट का जो और सबसे बड़ा योगदान किस विज्ञान का रहा है समाजशास्त्र के विकास में, तो जीवशास्त्र का रहा है, क्योंकि जीवशास्त्र के जस्ट बाद ही समाजशास्त्र उत्पन्न होता है। चलिए हम इनके बारे में कुछ इनकी महत्वपूर्ण वो जान लेते हैं बायोग्राफी के संबंध में। और बायोग्राफी हम बहुत ज़्यादा बताएंगे नहीं, बस जो हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है वही हम आपको बताएंगे, ठीक है। तो Auguste comte का जो आप पढ़ लीजिएगा, मैं पूरा दिखाई दे रहा हूँ, आप पढ़ लीजिएगा बाद में, बस मैं जो जो इंपॉर्टेंट है वो टिक करके आगे बढ़ जाऊँगा। Auguste comte का जो जन्म हुआ था वो दक्षिणी फ्रांस में हुआ था, बस इतना आपको पता होना चाहिए। और कब के कब कब हुआ था, सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। इनका प्रमुख विषय शुरुआत में मूलतः इनका जो विषय था ये भी आपको पता होना चाहिए कि मूल रूप में इनका विषय क्या था। तो देखिए मैं यहाँ पे टिक कर दे रहा हूँ, ये इंपॉर्टेंट है, ये लाइन आप ज़रूर कर लीजिएगा इसे।
ठीक है, ये लाइन। Auguste Comte का जन्म दक्षिण फ्रांस में हुआ था और सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में, और इनकी प्रमुख विषय मूलतः कब कौन कौन थी? गणित और प्राकृतिक विज्ञान था। बाद में और Auguste Comte के Auguste Comte पर सेंट साइमन के विचारों का गहरा प्रभाव पड़ा था और <clears throat> और उनसे कटु संबंध होने के बाद फिर वो क्या कर दिए, वो अलग हो गए। ठीक है, तो सेंट साइमन एक प्रकार से इनके गुरु भी थे, ये भी आप जाने रहिएगा। ठीक है, आगे आइए, आगे चलते हैं। नेक्स्ट, एक सेकंड, हम्म, नेक्स्ट है कि आ, इसके बाद फिर इससे कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है और दोनों आ, दोनों दोनों के बिछड़ने के बाद सेंट जैसा कि यहाँ बताया गया है कि का, काम्ट की बहुत कम और शत्रु मित्र बहुत कम हो गए, शत्रु अधिक हो गए। ठीक है, ये भी इसमें कहा गया है। आइए आगे चलते हैं। अब इसकी ये बायोग्राफी थी, आप पढ़ लीजिएगा उसे अच्छे से, जो जो इंपॉर्टेंट था एग्जाम के बेसिस से वो मैंने आपको बता दिया। अब आइए आगे चलते हैं। कॉम्ट का सामाजिक विज्ञानों में प्रमुख योगदान मानव प्रगति के नियम पर बेस्ड है। मानव प्रगति का नियम है जो ज्ञान के विकास पर आधारित है, यानी ज्ञान का विकास, <clears throat> ज्ञान का विकास निर्भर कर, ज्ञान के विकास पर, ज्ञान का विकास निर्भर करता है किसके? मानव की प्रगति के लिए। यानी मानव की प्रगति ये किस प्रकार हुई, ये उसका ज्ञान ही उसे निर्धारित करता है कि मानव किस प्रकार से विकास हुआ या मानव का विकास किस प्रकार से हुआ। ठीक है, तो मानव का विकास, उनकी मान्यता थी कि सभी समाजों का विकास कई चरणों में हुआ है। इस मान्यता को स्पष्ट करने के लिए उन्होंने प्रगति का मतलब समाज के विकास को ही समझाने के लिए इन्होंने मानव प्रगति का विकास का नियम प्रस्तुत किया है। ये आप ध्यान रखिएगा, मानव प्रगति का नियम क्यों प्रस्तुत किया? तो समाज के विकास को समझाने के लिए, और समाज के विकास को समझाने के लिए तो ज्ञान के विकास पर निर्भर करता है समाज का विकास, ऐसा मानना था। इसी को प्रतिपादित करते हुए इन्होंने ज्ञान के विकास का नियम भी इसे कहा जाएगा। इस नियम के अनुसार इन्होंने क्या माना है? इन्होंने कहा है कि <clears throat> हमारे प्रत्येक अग्रणी विचार, हमारे जो आगे के विचार होते हैं, हमारे ज्ञान की प्रत्येक शाखा, हमारा समस्त बौद्धिक विकास तीन विभिन्न सैद्धांतिक स्तरों के क्रम से गुजरता है। ये भी हमारे एग्जाम में पूछता है। तीन स्तर कौन कौन से है? एक धर्मशास्त्रीय या काल्पनिक, जिसको बोलते हैं थियोलॉजिकल, तत्व मीमांसा या अमूर्त मेटाफिजिकल बोलते हैं, और प्रत्यक्षात्मक यानी वैज्ञानिक पॉजिटिविज्म बोलते हैं। तो ये तीन स्तर हैं, ये भी हमारे एग्जाम में पूछता है, कभी क्रम बैठाने के लिए भी पूछता है। तो आप क्रम बैठाने के लिए एक ट्रिक है टी एम पी। टी का मतलब होगा थियोलॉजिकल और एम का मतलब होगा मेटाफिजिकल और पी का मतलब होगा पॉजिटिविज्म। तो ये टी एम पी आप याद रखिएगा, इसके संबंध में ट्रिक है। ठीक है, आइए आगे चलते हैं। इनके संबंध में सैद्धांतिक स्तरों के क्रम में इन्होंने बताया, तो हम लोग वन बाई वन पहले पढ़ लेते हैं इसके बारे में, सद क्या क्या है धर्मशास्त्रीय और सैद्धांत तत्वमीमांसा प्रत्यक्षात्मक क्या है। तो प्रथम धर्मशास्त्रीय स्तर है। प्रथम इन्होंने एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि इन्हीं के साथ ही मानव की मानव अवस्था के साथ एक विशेष प्रकार का सामाजिक संगठन और राजनीतिक प्रभुत्व जुड़ा हुआ है। हुआ है। मतलब इन्होंने जो ये विज्ञान, जो ये समाज के स्तर बताए हैं और, और ज्ञान के विकास के संबंध में बताए हैं, ये ज्ञान का विकास ये सामाजिक संगठन और राजनीतिक प्रभुत्व के आधार पर इसमें विभाजन है। मतलब समाज का जो संगठन है वो धर्मशास्त्रीय में अलग होगा, तत्वमीमांसा में अलग होगा, प्रत्यक्षात्मक के अलग होगा। इसी प्रकार से राजनीतिक आधार पर जो अधिकार या प्रभुत्व हैं वो भी उसका भी स्वरूप धर्मशास्त्रीय तत्वमीमांसा इसमें क्या होगा, भिन्न भिन्न होगा। मतलब उस समाज के अनुरूप, उस समाज के अनुसार ही, जैसे परंपरागत समाज, अगर आपसे बोला जाए कि परंपरागत समाज इसमें से कौन किसकी विशेषता है, तो धर्मशास्त्रीय। धर्मशास्त्रीय अगर आप जो ज्ञान का स्तर है ये परंपरात्मक समाज पर आधारित है। परंपरागत समाज पर आधारित होगा तो वहाँ पर क्या राज्य जैसा स्वरूप होगा? नहीं होगा। वहाँ पर जो हमारे धार्मिक कर्मकांड आधारित जो पुजारी पंडित हैं या जो एक पुरोहित हैं, उनका उनका राजनीतिक प्रभुत्व में योगदान रहेगा, ठीक है, इस प्रकार के समाज में। और जबकि तत्वमीमांसा जो समाज है अमूर्त विचारों पर, तो ये अमूर्त यहाँ पर, यहाँ पर ना तो परंपरागत होगा ना तो प्रत्यक्षात्मक, यहाँ पर ईश्वरीय शक्ति को एक महत्वपूर्ण माना जाएगा, ठीक है। सॉरी, एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, हाँ, ईश्वरीय शक्ति यहाँ पर देखिए, ईश्वरीय शक्ति प्रत्येक घटना की व्याख्या लौकिक या दैव आधिदैविक आधार पर, इसी आधार पर समझने के लिए किया जाता है। इसमें परिवार, परिवार देखिए, परिवार सामाजिक इकाई का आधा आदि रूप था और राजनीतिक सत्ता जो थी पुजारी, धर्मकांड, धार्मिक कर्मकांड संपादित करने वाले सैनिकों के हाथ में हुआ करता था, ठीक है। अब हम लोग दूसरे बारे में देखते हैं। अब हम लोग वन बाई वन देखते हैं इसमें। यहाँ पे देखिए पढ़ पढ़ते भी जाते हैं और इसके बारे में समझते भी जाते हैं। प्रथम धर्मशास्त्रीय स्तर है। धर्मशास्त्रीय प्रत्येक घटना की व्याख्या अलौकिक या अधिदैविक आधार पर की जाती है, इसी आधार पर उसे समझने का प्रयास किया जाता है। इस स्तर पर परिवार सामाजिक इकाई होता है और इसमें राजनीतिक जो सत्ता है वो पुजारी और धर्मकांड जो संपादित करने वाले लोग होते हैं या इसके अलावा सैनिकों के हाथ में हुआ करती है। द्वितीय स्तर क्या है? तत्वमीमांसीय स्तर है। ये पर व्याख्या बोध के स्रोत अमूर्त शक्तियों को माना जाता है। अमूर्त शक्ति इस काल में राजनीतिक जो प्रभुत्व होती है वो चर्च अधिकारियों और विधि विशेषज्ञों के पास चला जाता है। इसके साथ ही तीसरा स्तर है सर्वोच्च स्तर। सर्वोच्च स्तर जो प्रत्यक्षवादी और वैज्ञानिक स्तर भी कहा जाता है, जिसमें राज्य जैसा राज्य जैसा स्वरूप विद्यमान होता है, जिसका समाज पर क्या होता है, नियंत्रण होता है या समाज को व्यवस्थित करने का काम राज्य जैसी संस्था करती है। और राज्य जैसी संस्था का स्वरूप न तत्वमीमांसा में था न धर्मशास्त्रीय में, ठीक है। आइए आगे चलते हैं।
इनकी महत्वपूर्ण, देखिए हम लोग बुकों के बारे में देख लेते हैं। इनकी महत्वपूर्ण बुकें कौन-कौन सी हैं? The course of positive philosophy और डिस्कोर्स ऑन पॉजिटिव स्पिरिट और रिलीजन ऑफ ह्यूमैनिटी, मानवता का धर्म। आपसे बताना चाहूँगा कि मानवता का जो धर्म है ये बहुत महत्वपूर्ण बुक थी, ठीक है। मानवता का धर्म एक, अ, मानवता का धर्म यहाँ पे आपको बता देना चाहूँगा कि यहाँ पे जो मानव धर्म लिखा है ये मानव धर्म का किसी धर्म विशेष से इसका संबंध नहीं है, बल्कि मानव धर्म का यहाँ पे संबंध मानव की सेवा करने से है या मानव के कल्याणार्थ, मानव के कल्याणार्थ कार्य करना, ये होता है मानव धर्म। मानव के कल्याण के लिए कार्य, ये होता है मानव धर्म, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये चीज़। तो रिलीजन ऑफ ह्यूमैनिटी यहाँ पे किसी धर्म पुजारी कर्मकांड पंडित से नहीं है यहाँ पे आशय, यहाँ पे मानवता के कल्याण से यहाँ पे मानव धर्म है, इसी संबंध में इन्होंने इसमें व्याख्या की है। I hope video आपको अच्छा लगा होगा, और आपको अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और ढेर सारे लोगों को शेयर किए। देखिए मैं आपको बार बार आप लिख के लिए वीडियो बना रहा हूँ और मेहनत कर रहा हूँ, तो आप लोग प्लीज़ इतना तो आप, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी मानकर आप इसे शेयर करिए अधिक से अधिक लोगों को, नए नए लोगों से जुड़ाइए इसमें और वो सब्सक्राइब करें, ठीक है। Thank you so much. और आपको नेक्स्ट वीडियो जो मिलेगी अभी शाम को, वो शाम को मिलेगी आपको क्वेश्चन से रिलेटेड, जो हमारी सुबह वाली जो online class चली थी उसके। देखिए मैं इस वीडियो में आपको online class के बारे में जानकारी नहीं दिया था, तो मेरी जो online class है वो मॉर्निंग में जूम ऐप पे, अम, आठ से दस बजे के बीच में क्लास चलती है। उसके लिए कांटेक्ट करने के लिए आप कांटेक्ट नंबर इसमें लिखा है, मैं पहले ही बोल दिया था, आप उसमें देख लीजिएगा, ठीक है। मैं फिर से लिख दे रहा हूँ, nine eight zero seven seven eight one six four zero, इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हो, आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। Thank you so much. Please do like share and subscribe the video and press the bell icon. Thank you so much.